Hello all, good afternoon, आप सभी का स्वागत है Unacademy में दोस्तों। मेरा नाम है Nilesh और दोस्तों हम यहाँ पे शुरू करने जा रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन आप सभी के लिए। यस, इस थ्री पी एम मेरे दोस्त, yes we are live right now. Sushil Kumar ji आपका स्वागत है। Yeah okay cool, we are live. Yeah hello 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 hello. चलिए rapid fire करेंगे, बहुत सारा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है यहाँ पे आप सभी के साथ डिस्कस करना। लेक्चर नंबर 11 है एंड uh, यहाँ पे जो आपको बता दूँ, ये जो तारीख है uh, यहाँ पे थोड़ी चेंज कर देते हैं। It's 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 तीन है तारीख आज, ओके आज तीन तारीख है, ओके हाँ चलो। uh, तो लेक्चर नंबर आपका 11 रहा यहाँ पे, काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे सेशन आप सभी के लिए रहेगा, काफ़ी सारे क्वेश्चन आपके साथ करेंगे। हेलो सुशील, सुशील कुमार जी आपका स्वागत है एंड uh, ढेर सारे क्वेश्चन यहाँ पे कर लेते हैं आप सभी के साथ, okay. Wow amazing, interesting part है ये and this will have a discussion with each and every one. चलो तो मेरा नाम है Nilesh एंड uh, करेंगे बहुत सारे क्वेश्चंस की तैयारी। आपको सभी को पता है तीन सेशन हम राइट now अभी हम कर रहे हैं uh, अपने चैनल के ऊपर। जो पहला सेशन आपका रहेगा वो रहेगा नौ एम का, ओके। लास्ट वन ईयर का करंट अफेयर्स हम रिवीजन कर रहे हैं बीपीएससी के लिए, सिक्स नाइन बीपीएससी के लिए। दूसरा सेशन हम कर रहे हैं दोपहर बारह बजे, uh, यहाँ पे बिहार स्पेशल रहेगा, ओके। uh, बिहार स्पेशल यहाँ पे है, uh, Bihar special current affairs, okay, या स्पेशल करंट अफेयर्स है यहाँ पे। एंड तीन में सेशन जो अभी जो हो रहा है वो है पुलिस कांस्टेबल का rapid fire. तो चलिए सभी का स्वागत है यहाँ पे एंड काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस करनी है आप सभी से। एंड पहला वाला क्वेश्चन भी हम स्टार्ट ही करें, ज़्यादा देर करेंगे नहीं क्योंकि आप सभी से बहुत सारे क्वेश्चंस करने राइट ना। चलिए ईजी वाले क्वेश्चंस, कुछ मुश्किल वाले क्वेश्चंस सभी के साथ ये हमारा सेशन ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों पहला वाला क्वेश्चन। लेकिन उसके पहले बता दो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना भूलिएगा मत, वहाँ पे आपके साथ लिंक शेयर की जाएगी सेशंस की, जहाँ पे आके आप जुड़ सकते हो। देखो दोस्तों पहला वाला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, काफ़ी ईजी है, मक्खन है कि अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पे है, बताइए कि क्या ये बर्लिन में है, प्राग में है, मॉस्को में है या फिर जिनेवा में है? क्या इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों? Where are the headquarters of International Red Cross Committee? Berlin, Prague, Moscow या फिर जिनेवा? बताइए क्या रहेगा इसका राइट आंसर? क्या कहते हो? द आंसर will be ये रहा। थोड़ा rapid fire करेंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस करने। जिनेवा ये आपका सही आंसर है। आपको हर क्वेश्चन के लिए टेन टू फिफ्टीन सेकंड्स मिलेंगे, ज़्यादा सेकंड नहीं दूंगा मैं आपको, ओके। आपको इसका आंसर देना है चार्ट में, okay, ten to fifteen seconds. समय शुरू होता है अब कि यहाँ पे बताइए कि फोडोंग मठ, फोडोंग मठ निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? क्या बिहार में है, उत्तर प्रदेश में है, अरुणाचल प्रदेश में है या फिर दोस्तों सिक्किम में है? क्या लगता है आपको? सही दोस्तों इसका आंसर क्या रहेगा बताइए। हम्म?
<clears throat> कम ऑन, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों राइट आंसर, ये है आपका Sikkim. Sikkim is the right answer. Got it, समझ में आया? ओके, सिक्किम का सही आंसर है। In which of the following state is the Phodong monastery situated? Okay, तो इस सिक्किम में यहाँ पे लोकेटेड है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन करेंगे यहाँ पे, armed forces flag day is observed annually in India. दोस्तों भारत में डैश डैश पर प्रतिवर्ष सशस्त्र, प्रतिवर्ष सशस्त्र बल झंडा दिवस मनाया जाता है। क्या ये 7 जून है, 11 जून है, 7 दिसंबर या फिर दोस्तों 11 दिसंबर है? क्या लगता है आपको इसका दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? हम्म, कुछ याद आ रहा है आपको? बताइए। हम्म, या नहीं आ रहा है? <coughs> ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों सेवल राइट आंसर, ये है आपका 7 दिसंबर। 7 दिसंबर ये आपका इंपॉर्टेंट है। ओके, ध्यान रख लीजिए। आगे चलते हैं, बात करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। रॉकेट निम्नलिखित में से किस संरक्षण के नियम पर कार्य करता है? क्या law of conservation of mass, law of conservation of energy, law of conservation of linear momentum या law of conservation of angular momentum? बताइए क्या लगता है आपको, what will be the right answer of this one? ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर, काफ़ी इंटरेस्टिंग। देखिए ये दोस्तों law of conservation of linear momentum, easy है। जब हम बात कर रहे हैं रॉकेट, रॉकेट जब यहाँ से जाता है तो वो किसके ऊपर, लीनियर मोमेंटम होता है ये। ओके, आगे चलते हैं। हम्म, बात पे कर लेंगे दोस्तों, इलेक्ट्रिक ट्राम जो होती है आप सभी को पता है, इसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? ओके, जो कोलकाता में काफ़ी चली जाती है दोस्तों, बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा कि इलेक्ट्रिक ट्राम दोस्तों किसके द्वारा आविष्कार किया गया? फ्योदोर पायरोस्की, आर्थर पिटनी, फ्रिट्ज फल्यूमा या फिर स्टीफन पेरी? बताइए क्या इसका दोस्तों आंसर रहेगा, क्या कहते हो? The right answer would be, आ रहा है इसका सही राइट आंसर आप सभी को? नहीं आ रहा है, कमान, इंतजार करें आप सभी का। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। हेलो सुशी जी, वेलकम, आपका स्वागत है। इसका दोस्तों राइट आंसर रहेगा आपका फ्योदोर पायरोस्की। ओके, फ्योदोर पायरोस्की ने यहाँ पे इलेक्ट्रिक ट्राम का दोस्तों क्या किया, इन्वेंशन यहाँ पे करा है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए सेशन क्वेश्चन बन जाता है। ओके, आगे चलते हैं, बात यहाँ पे करेंगे दोस्तों, महानदी निम्न में से किस राज्य से होकर नहीं बहती है? बताइए, the Mahanadi river does not flow through which among the following states? क्या छत्तीसगढ़ है, उत्तर प्रदेश है, ओडिशा है या फिर दोस्तों दोनों सही है, एक और दो दोनों सही है? क्या लगता है? जीके क्वेश्चन है जो स्टैटिक वाला क्वेश्चन है, जीके पार्ट हमेशा स्टैटिक होता है। ओके, बताइए द राइट आंसर भी दोस्तों यार आपके स्क्रीन के ऊपर उत्तर प्रदेश ये आपका सही वाला आंसर है। Got it, it's a right answer. हाँ चलो आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश से होकर नहीं गुजरती है, ओके, छत्तीसगढ़ से होकर गुजरती है और ओडिशा से होकर ऑब्वियसली गुजरती है, लॉजिकली बात है। नेक्स्ट चलेंगे, बात यहाँ पे कर लेंगे। हम्म, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले सत्र में दोस्तों कितने प्रतिनिधियों ने पे भाग लिया था? How many delegates attended the first INC meeting दोस्तों बताइए, जो कि हुई थी बॉम्बे में। उस टाइम उससे बॉम्बे कहा जाता था, बाद में उसका नाम बदल के मुंबई कर दिया गया। बताइए, 25 दिसंबर 1885, 72, 102, 88 या 56? बताइए क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर? कम ऑन, इंतज़ार आप सभी से कर रहे हैं, कुछ आ रहा है? चलिए बात करते हैं। ये रहा दोस्तों आपका राइट वाला आंसर सही। दोस्तों ये देखिए 72 यहाँ पे हुए थे, 72 सही आंसर है। ओके, 102 नहीं 72। हम्म, आगे चलते हैं, Sushil and Srishti. Question number next कर लेंगे दोस्तों, थोड़ा सा फास्ट कर रहे हैं, आपको बता दूं। कालीसिंध थर्मल पावर स्टेशन निम्नलिखित में से शहरों में कि, अ, से किसके क्षेत्र में स्थित है? क्या कोटा में है, झालावाड़ में है, अलवर में है या जोधपुर में है? बताइए। कालीसिंध थर्मल पावर स्टेशन जो है is located in the vicinity of the which following cities? Kota, Jhalawar, Jhalawar या फिर दोस्तों अलवर या जोधपुर, बताइए। हम्म? ये रहा दोस्तों सही वाला राइट आंसर, ये है आपका ओके झालावाड़। ओके इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लीजिएगा। Okay Kalisindh thermal power station जो है यहाँ पे झालावाड़ में स्थित है। ओके आगे चलते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन आके कर लेंगे आप सभी के साथ। In which of the following mountain ranges will you find the Guru Shikhar peak? निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला में आपको गुरु शिखर चोटी यहाँ पे मिलेगी? सतपुड़ा में, काराकोरम में, विंध्य में या अरवली में? बताइए। इसका दोस्तों आंसर क्या रहेगा, क्या लगता है आपको? What would the right answer of this one? क्या रहेगा तो आंसर दोस्तों? ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। हम्म, कहाँ पे मक्खन है, मक्खन क्वेश्चन है ये दोस्तों, अरवली में है। क्या बात है सुशील, हाई फाई टू मेरे दोस्त, सही दिया आपने आंसर। आगे चलते बात यहाँ पे करेंगे, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब होता है? डेज के बारे में बात आती है तो डेफिनेटली जीके में क्वेश्चन बनते हैं डेज, और उनकी थीम्स जो है वो भी आती है, लेकिन अभी तो हम सिर्फ डेज के बारे में डिस्कस करेंगे। बताइए वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे दोस्तों कब मनाया जाता है? क्या 6 मार्च को, सात मार्च, सात अप्रैल को, 5 जून को या 19 सितंबर को? राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे रहा, ये देख लीजिए आपके स्क्रीन के ऊपर, ये 5 जून को दोस्तों मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। कब? 5 जून को। ओके आगे चलते हैं, बात करें दोस्तों नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। A strong acid has you know conjugate, एक प्रबल अम्ल में एक संयुग्मी डैश होता है। बताइए जब एक कोई स्ट्रांग अम्ल होगा, प्रबल होगा, उसमें कंजुगेट क्या होगा, उसमें संयुग्मी क्या होगा? क्या स्ट्रांग बेस होगा, वीक बेस होगा, स्ट्रांग एसिड होगा या वीक एसिड होगा? बताइए। हम्म, क्या लगता है आपको इसका राइट वाला आंसर आ रहा है कुछ? हम्म, come on, what do you think the right answer would be? The answer दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, देखिए ये है आपका वीक एसिड। ये क्या बात है सुशील, सही है, कूल वन, अच्छा कर रहे हो। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन यहाँ पे देख लेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत की राष्ट्रीय आय में सबसे अधिक योगदान देता है? हम जीडीपी की बात हमेशा यहाँ पे करते हैं, राइट ना। इनकम की थोड़ी अगर बात यहाँ पे करेंगे तो भारत की अगर जो इनकम यहाँ पे नेशनल इनकम है, उस नेशनल इनकम में कौन सा सेक्टर ज़्यादा योगदान देता है? क्या बैंकिंग है, ट्रेड है, मैन्युफैक्चरिंग है, एग्रीकल्चर? सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ से आता है बताइए, क्या कहते हो? कुछ आ रहा है आंसर या नहीं आ रहा है? हम्म, कम ऑन, बताइए। The right answer would be दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से। चलिए ये रहा, देखिएगा इंपॉर्टेंट है। हम्म, देखिए ये आंसर आपका रहा, ये है एग्रीकल्चर सेक्टर। एग्रीकल्चर सेक्टर जो है सबसे अधिक योगदान यहाँ पे देता है राष्ट्रीय आय के, अगर नेशनल इनकम की बात यहाँ पे करते हैं, इन चारों में से बात कर रहा हूँ। ओके, आगे चलते हैं, बात करें दोस्तों नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। मलावी, मलावी के दोस्तों राजधानी यहाँ पे क्या है बताइए। हम्म, लिलोंगवे है, मैड्रिड है, लिस्बन है, कोपेनहेगन है। सही है, मतलब ये जो, मतलब देखिए अब मैं बताऊंगा नहीं डिटेल में यहाँ पे, लेकिन जो बाकी जो तीन है ना यहाँ पे, तो वो सबको पता है, उसका मतलब आंसर सबको पता है, है ना। ओके, हाँ सबको पता है। क्या है इसका आंसर दोस्तों? आंसर है आपके स्क्रीन के ऊपर, ये रहा लिलोंगवे, क्योंकि लिस्बन मैड्रिड किसकी है? लिस्बन, लिस्बन पोर्चुगल की है, मैड्रिड स्पेनिश स्पेन, स्पेन में है, एंड कोपेनहेगन दोस्तों कहाँ की इसकी बताइए? फिनलैंड की है, नॉर्वे की है, या स्वीडन की या डेनमार्क की? डेनमार्क की है। गॉट इट। चलो आगे चलते हैं, बात करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? अब ये मक्खन क्वेश्चन है, ईजी है, क्योंकि ऐसे वाले क्वेश्चन जो काफ़ी बार पूछे गए हैं लेकिन बार बार रिपीट होते हैं। आ, क्या है सुरेंद्रनाथ बनर्जी है, वोमेश चंद्र बनर्जी है, अरबिंदो घोष है, या बिपिन चंद्र पाल है? बताइए क्या लग रहा है आपको दोस्तों, इसका आंसर क्या रहेगा? हम्म, कम ऑन सुशील सृष्टि बताइए। हम्म, the answer will be here दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर, ये देखेगा Womesh Chandra Banerjee is the right answer, ये आपका सही आंसर। ओके, गॉट इट। आगे चलते हैं, बात यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के। वोमेश चंद्र, बिपिन चंद्र पाल नहीं, बिपिन चंद्र पाल तो आ, नहीं है, वो नहीं है, वो, वो नहीं थे, वो नहीं थे। ओके आगे चलेंगे, बात करेंगे बैक्टीरिया की खोज दोस्तों किसने यहाँ पे करी थी? Okay, Antonie van Leeuwenhoek, Robert Brown, Robert Hooke या रॉबर्ट कोच। बैक्टीरिया की खोज दोस्तों यहाँ पे किसने करी थी, क्या लगता है आपको? इसका सबसे वाला आंसर क्या रहेगा बताइए। हम्म, कमान, कोई आंसर यहाँ पे आ रहा है या नहीं आ रहा है बताइए। ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, देखिए ये है answer, it's Antonie van Leeuwenhoek. Okay, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गॉट इट, समझ आ। चलो आगे चलते हैं, बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में, एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आपके सामने रहेगा। यस, रॉबर्ट ब्राउन ने मेरे दोस्त एंटनी वान लुवेन हॉक। अब देखते हैं यहाँ पे कि दुनिया की, देखिए निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी के टू का घर है? ओके, क्या के टू कहाँ पे है दोस्तों? क्वेश्चन सीधा यह है कि के टू कौन सी पर्वत श्रृंखला में है? लद्दाख में है, पूर्वी काराकोरम में है, पीर पांजल या फिर दोस्तों झांसकार? बताइए इसका दोस्तों आंसर क्या रहेगा, क्या लगता है आपको? What would be right answer of this one? क्या लग रहा है इसका आंसर क्या रहेगा? कमान, <coughs> चलिए ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों राइट वाला आंसर। ये ईस्ट काराकोरम श्रृंखला, ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट ईस्ट काराकोरम श्रृंखला, ये इजी है, मक्खन है, ओके, एंड इसका दोस्तों काफ़ी ज़्यादा आपको फायदा होगा। ओके, आगे चलते देख लेंगे नेक्स्ट वाला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे क्या उभर के आता है आप सभी के साथ। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों, देखिएगा हमारे वातावरण में किस गैस की सांद्रता सर्वाधिक है? ऑक्सीजन की, हाइड्रोजन की, नाइट्रोजन की या फिर कार्बन डाइऑक्साइड की? बताइए। हम्म, हमारे यहाँ पे <clears throat> हमारे वातावरण में, हमारे एनवायरनमेंट में कौन सा ज़्यादा है? मक्खन क्वेश्चन है, सबको पता है शायद, है ना? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन या फिर कार्बन डाइऑक्साइड, बताइए। बी हाइड्रोजन कह रहे हो? अरे इसका सवाल आंसर दोस्तों आपका सी है, नाइट्रोजन 78% है, ऑक्सीजन 71% है, nitrogen N two, nitrogen N two, O कितना है? O two, and C O two कितना है? C O two zero point zero three three three, zero point zero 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 three percent है। आगे चलेंगे, बात यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। देखिए दसवें सिख गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी के पुत्रों की शहादत को चिन्हित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा दिन हर साल वीर बाल दिवस के रूप में दोस्तों मनाया जाता है? क्या ये तेईस मार्च है, फोर्टीन नवंबर है, बीस नवंबर है या छब्बीस नवंबर है? बताइए क्या आपको लग रहा है इसका राइट आंसर क्या रहेगा? हुँ? कुछ याद आ रहा है? कमॉन, क्या लग रहा है आपको इसका दोस्तों राइट आंसर क्या हो सकता है? हम्म हम्म ये दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर ये राइट आंसर ये रहा। देखिए छब्बीस दिसंबर है, ध्यान रखिएगा। ओके, या आगे चलेंगे, बात पे करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। Milk is an example of, दूध निम्नलिखित में से दोस्तों किसका उदाहरण है? बताइए क्या लगता है आपको? मिल्क दोस्तों किसका उदाहरण है? आर एस आंसर आपके साथ, हम्म, बताइए। ये रहा आप सभी के साथ दोस्तों, देखिएगा ये दोस्तों इमल्जन का एग्जाम्पल है। ओके, इमल्जन पायस का ये दोस्तों एग्जाम्पल है, ध्यान रखिएगा। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वाला राइट आंसर है। आगे चलते हैं। या चलो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा आ, आप सभी के साथ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि किस आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने अंग्रेजों द्वारा दी गई उपाधियों का त्याग किया था? देखिए रौलेट एक्ट के दौरान, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के दौरान, या फिर असहयोग आंदोलन के दौरान, बंगाल के विभाजन के दौरान, या होम रूल आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी जी ने सारे जो उपाधियां हैं उसे त्याग दिया था। क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर उसको क्या रहेगा? कुछ याद आ रहा है? बताइए, कम ऑन, क्या कहते हो?
आप सभी का यहाँ पे इंतजार रहेगा, बताइए। The right answer would be दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये रहा। देखिएगा जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चल रहा था, ओके, असहयोग आंदोलन, तो देखिएगा इस आंदोलन के दौरान जो है यहाँ पे अपनी उपाधियों का जो है यहाँ पे त्याग कर दिया। और एट अगर आप कह रहे हो तो ये रविंद्रनाथ टैगोर जी ने यहाँ पे अपनी जो उपाधि थी सर, वो यहाँ पे उन्हें त्याग दी थी, तो वो अलग है और ये अलग है, ओके, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, बात यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। बैरोमीटर के आविष्कार का श्रेय निम्नलिखित में से किसे दिया जाता है? क्या ये एवेंजलिस्ता टोरिसेली को, या फिर सिल्वेस्टर प्लाटिनी को, या फिर रॉबर्ट बर्न्स को, या फिर इनमें से कोई नहीं? बताइए क्या इसका दोस्तों आंसर रहेगा? व्हाट do you think कि यहाँ पे इसका आंसर क्या हो सकता है? कुछ याद आ रहा है? कुछ पता चल रहा है? बताइए। काफ़ी इजी वाला क्वेश्चन है दोस्तों। इसका आंसर जो रहेगा वो रखा एवेंजेलिस्ता टोरिसेली, ओके, काफ़ी इजी है। आगे चलते बात यहाँ पे करेंगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे यमुना नदी के तट पर दीप दीन पनाह शहर की नींव किसने यहाँ पे रखी? क्या अकबर ने रखी, शाहजहां ने रखी, हुमायूं ने रखी, या फिर जहांगीर ने रखी? क्या लगता है आपको, बताइए। What would be the right answer of this one? क्या रहेगा इसका राइट आंसर? हाँ बताइए तो सही इसका आंसर क्या हो सकता है? कुछ याद आ रहा है? हम्म चलिए बात करते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में दोस्तों। ये रहा Humayun is right answer, okay, Humayun ये आपका सही आंसर, ओके। दीन पनाह शहर की नींव किसने रखी? तो यहाँ पे हुमायूं ने यहाँ पे रखी है। बातों को जरा ध्यान में जरूर रखिएगा, ओके। चलो देख लेते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन यहाँ पे क्या रहा। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए क्वेश्चन, भारत के निम्नलिखित में से किस कृषि विश्वविद्यालय ने जई, गेहूं, चावल और नाइजर फसल की दोस्तों देखिएगा नई किस्में विकसित की है? हम्म, बताइए। क्या ये GB Pant university of agriculture है, जवाहरलाल नेहरू कृषि विका विश्वविद्यालय है, रानी लक्ष्मीबाई सेंट्रल एग्रीकल्चर है, या फिर doctor Rajendra Prasad central agriculture university है? क्या लगता है आपको इसका दोस्तों आंसर क्या रहेगा, बताइए। What would be the right answer of this one? कुछ आंसर आ रहा है, बताइए। इंतजार कर रहे हैं हम सभी का, आप सभी के साथ। हम्म, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों राइट वाला आंसर। इसका राइट आंसर रहा जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ओके। हम्म, चलिए आगे चलते देख लेंगे नया वाला क्वेश्चन यहाँ पे क्या आ रहा है आप सभी के साथ कि निम्नलिखित में से किस देश में एंजल झरना दुनिया का सबसे ऊंचा झरना यहाँ पे स्थित है? हम्म, बताइए।
क्या यहाँ पे सही रहेगा? हुँ? ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर नेक्स्ट वाला क्वेश्चन, लेकिन पहले इसका आंसर बता दीजिएगा। ओके, यस एब्सोल्युटली प्रयाग रंजन आपका स्वागत है। ओके, फिल्म डायरेक्टर प्रोड्यूसर नमस्ते। अच्छा, Prayag Ranjan film director and producer, नमस्ते सर जी, आपका स्वागत है। प्रयाग रंजन जी, मुझे लगा आपने वो आंसर कैसे लिख दिया फिल्म डायरेक्टर एंड प्रोड्यूसर में, तो कोई कोई क्वेश्चन पूछा ही नहीं। ओके ठीक है, चलिए अच्छी वाली बात है, आप यहाँ पे पधारे हो। इसका सही वाला आंसर रहा दोस्तों वेनेजुएला, एकदम ईजी है, रैपिड फायर कर रहे हैं, ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, ज़्यादा क्वेश्चन करने का यहाँ पे इरादा रह रहा है। ओके, ध्यान रखिएगा। आगे चलते बात यहाँ पे करेंगे निम्नलिखित में से किसे ब्लैक बैक की शरण के रूप में जाना जाता है? क्या ये सरिस्का नेशनल पार्क है? Okay, refuge of black buck, मतलब ब्लैक बक के लिए एक आ, हम कहेंगे एक एरिया जहाँ पे वो सर्वाइव कर सकता है। Gajner wild life sanctuary, Keoladeo national sanctuary या फिर ताल चपेर नेशनल सेंचुरी। बताइए क्या आपको लगता है इसका सही आंसर क्या रहेगा? हम्म, बताइए, what would be the right answer of this one? Come on, क्या रह रहा है आपका राइट आंसर? पता चल रहा है? <laughs> ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों राइट आंसर। सर हिंदी में ऑप्शन नहीं है, हिंदी में आएंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में आएंगे दोस्त, टेंशन की बात नहीं है। ओके, ये ताल छपार जो सेंचुरी यहाँ पे रही है, हिंदी में थोड़ा मुश्किल है, आ, हिंदी में ऑप्शन आएंगे, कुछ क्वेश्चंस में आएंगे, कुछ कुछ क्वेश्चन में नहीं है जहाँ पे हम हिंदी नहीं टाइप कर सकते। जहाँ पे यहाँ पे देखिएगा, अब ब्यूटन का हिंदी में टाइप करना थोड़ा मुश्किल है ना, आ? तो C H C five H twelve, C three H ten, C four H ten या फिर सी टू एच सिक्स। बताइए, हिंदी में ऑप्शन आएंगे, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में दे दूंगा। निम्नलिखित में से कौन सा ब्यूटेन का सही रासायनिक सूत्र है? बताइए। सुशील, सृष्टि, प्रयाग, बताइए राइट आंसर यहाँ पे क्या रहेगा? राइट आंसर यहाँ पे ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, देखिए सी फोर एच टेन, ये जो है दोस्तों क्या है, ये ब्यूटेन का सही रासायनिक सूत्र है। क्या बात है प्रयाग, आपने सही दिया, सुशील आपने भी सही दिया। आगे चलते हैं नेक्स्ट वाला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा, देखिएगा, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र निम्नलिखित में से किसे संबोधित करते हैं? राष्ट्रपति को, ओके, अपने सर न्यायाधीश को जो होते हैं सुप्रीम कोर्ट के उनको, या फिर डेप्यूटी स्पीकर जो होते हैं लोकसभा के उनको, या फिर जो हमारे उपराष्ट्रपति है उनको। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे देते हैं बताइए, क्या इसका आंसर रहेगा? हुँ? कुछ याद आ रहा है? कम ऑन, हम्म, चलिए बताइए यहाँ पे इसका दोस्तों आंसर क्या हो सकता है। ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये रहा देखिएगा, ये दोस्तों deputy speaker of Lok Sabha, important, ध्यान रख लीजिए। आगे चलते हैं, बात पे करेंगे दोस्तों किस अधिनियम द्वारा स्थानीय स्वशासन को हस्तांतरित विषय में परावर्तित कर दिया गया है। ओके, मतलब जो स्थानीय स्वशासन जो था वो उसको दोस्तों देखिएगा, by which act local self government जो है ना उसको कन्वर्ट कर दिया गया है ट्रांसफर सब्जेक्ट, मतलब ये ट्रांसफर सब्जेक्ट हो सकता है। बताइए, इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1919, भारतीय जो एक्ट है दोस्तों, भारतीय शासन एक्ट 1935, इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1947 या फिर इंडियन गवर्नमेंट एक्ट दोस्तों 1861? क्या लगता है आपको इसका दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? हम्म, बताइए। What would the right answer of this one? Come on, आ रहा है राइट आंसर इसका? हम्म, बताइए। ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर सही आंसर, देखिएगा। ये है इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1990, इंपॉर्टेंट है। ओके, समझ रहे हो? इंडियन गवर्नमेंट एक्ट 1990 से यह बात शुरू हुई है। आगे चलते बात यहाँ पे करेंगे दोस्तों, निम्नलिखित में से अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय कौन है? सुनीता विलियम, राकेश शर्मा, रवीश मल्होत्रा या फिर दोस्तों कल्पना चावला। बताइए, इजी है, मुश्किल है नहीं दोस्तों, बताइए सही आंसर इसका क्या रहेगा? हम्म, क्या लगता है आपको? What would be right answer of this one? सही क्या रहेगा? ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर सही आंसर दोस्तों आपका राकेश शर्मा, ये आपका राइट आंसर। ओके, ध्यान रख लीजिएगा। आगे चलते नेक्स्ट वाला क्वेश्चन यहाँ पे देख लेंगे आप सभी के साथ। ये रहा दोस्तों, देखिए निम्नलिखित उपकरणों में से किसे लियोनार्डो दा यू नो विंसी द्वारा खोजा गया है? क्या दोस्तों स्टेथोस्कोप है, पैराशूट है, बल्ब है या फिर कार इंजन है? इसका दोस्तों आंसर आपका क्या रहेगा बताइए। हुँ? क्या कहते हो? What would be right answer of this one? कुछ आ रहा है आपका आंसर बताइए। हुँ? सही वाला ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर राइट वाला आंसर ये है, देखिएगा। ये दोस्तों पैराशूट है। पैराशूट दोस्तों यह क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उपकरणों में से लियोनार्डो द्वारा विंसी द्वारा खोजा गया था, पैराशूट को यहाँ पे खोजा गया है। बी वाला राइट आंसर है। आगे चलेंगे, बात कर लेंगे किस देश का रेलवे रेलवे भारत से चार सौ चार सौ बीस ब्रॉडगेज वैगन खरीदेगा। ओके, थोड़ा फेवरेट क्वेश्चन है ये, थोड़ा पुराना क्वेश्चन है, शायद इसे हम स्किप कर देते हैं क्योंकि ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन आ जाएगा, है ना। फिर हम्म, इसे स्किप कर देंगे and will just go to the next then. Just hold कीजिएगा, हम इसे कट कर देते हैं। ओके, हाँ, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं, आगे चलते हैं, ये वाला क्वेश्चन नहीं करेंगे। ओके, क्योंकि करंट अफेयर्स है तो यहाँ पे करंट अफेयर्स नहीं होगा। नेशनल इंडियन नेवी डे जो होता है दोस्तों सेलिब्रेट किया जाता है कब? ये चार दिसंबर को, चार अक्टूबर को, आठ अक्टूबर को या आठ दिसंबर को? नौसेना दिवस बताइए कब हम सेलिब्रेट करते हैं? हुँ? क्या लग रहा है आपको इसका राइट आंसर क्या रहेगा? कम ऑन, कब करते हैं हम सेलिब्रेट इसे? कुछ याद आ रहा है? ये रहा दोस्तों हम सेलिब्रेट करते हैं इसे फोर्थ, ये फोर्थ दिसंबर को। फोर्थ के दो ऑप्शन है ना। ओके संदीप आपका वेलकम है, बताइए। तो दोस्तों नौसेना दिवस जो है चार दिसंबर को यहाँ पे मनाया जाता है, इंडियन नेवी डे, ध्यान रखिएगा। ओके आगे चलते हैं, नहीं नहीं चार दिसंबर को होता है प्रिय प्रयाग जी। बात करेंगे यहाँ पे सर्वोच्च न्यायालय में दोस्तों प्रयुक्त होने वाली भाषा कौन सी है? मतलब दोनों लैंग्वेज जो यूज होती है, सुप्रीम कोर्ट की बात यहाँ पे कर रहा हूँ। सर्वोच्च न्यायालय में क्या सर्वोच्च न्यायालय में हिंदी यूज होती है, संस्कृत, इंग्लिश या दोनों यूज होती है? एक और हिंदी और इंग्लिश दोनों यूज होती है। क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर आपको क्या रहेगा बताइए। हम्म कुछ याद आ रहा है आपका आंसर? हम्म बताइए। What will be the right answer of this one? चलिए आपको यहाँ पे शो करते हैं। ओके, इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा?
<coughs> ये देखिएगा आपके स्क्रीन के ऊपर, ये दोस्तों राइट आंसर आपका है इंग्लिश। नहीं नहीं, बहुत वन एंड टू नहीं है मेरे, वन एंड थ्री नहीं है मेरे दोस्त। सुप्रीम कोर्ट में जो भाषा चलती है या फिर जो एडवोकेट्स एंड ऑल जो जजेस वगैरह जो भाषा यूज़ करते हैं वो इंग्लिश होती है। ओके, अ, हिंदी नहीं यूज़ होती, संस्कृत भी यूज़ नहीं होती, ध्यान रखिएगा, वो ओनली इंग्लिश। यस प्रयाग आपका सही है। आगे चलते हैं, बात यहाँ पे करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा संस्कृत वाक्यांश सत्यमेव जयते का स्रोत है? सत्यमेव जयते हमने कहाँ से लिया है? क्या है दोस्तों? मुंडकोपनिषद है, अ, अगम साहित्य, त्रिपिटक या फिर बाइबल। ईजी है, बहुत बार क्वेश्चन आप शायद ये कर भी चुके होंगे, है ना? बताइए इसको राइट आंसर क्या रहेगा? Come on, what will be the right answer of this one? आ रहा है? चलो ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों, ये आपका ए है, सबको पता है शायद ए वाला। ओके, मुंडकोपनिषद सबको पता है। आगे चलते हैं, बात यहाँ पे करेंगे दोस्तों निम्नलिखित में से क्या आयनिक यौगिक का गुण नहीं है? बताइए। आयनिक यौगिक मतलब देखिएगा क्या बात है, which among the following is not property of the ionic compound. तो क्या उच्च गलनांक बिंदु ये नहीं है, निम्न क्वथनांक, ओके, पिघली हुई स्थिति, विद्युत का अच्छा चालक, या फिर दोस्तों पानी में घुलनशील। इनमें से दोस्तों सही क्या रहेगा, कौन सा गुण यहाँ पे नहीं है, क्या लगता है आपको? What would the right answer of this one? कुछ आ रहा है बताइए। सेव राइट आंसर क्या लगता है आपको, इसका राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर भी दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। इंटरेस्टिंग ये दोस्तों लो बॉइलिंग पॉइंट है। ओके, लो बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पे नहीं है, तो आपका बी वाला राइट आंसर ध्यान रख लीजिएगा। ओके, हम्म, चलो आगे चलते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन क्या है कि नाइट्रोजन गैस के अणु में उपस्थित बंध की प्रकृति क्या होगी? क्या ये इलेक्ट्रोवैलेंट होगी, क्या ये सिंगल कोवैलेंट होगी, क्या डबल कोवैलेंट होगी, या ट्रिपल कोवैलेंट होगी? क्या लगता है? हम्म, बताइए। नाइट्रोजन गैस कुछ याद आ रहा है? बताओ क्या लग रहा है आपको? हम्म, इसका सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा? द राइट आंसर भी दोस्तों यार आपके स्क्रीन के ऊपर यह है दोस्तों triple covalent. Okay, triple covalent आपका सही आंसर है। ओके, ध्यान रख लीजिएगा। आगे चलते हैं, बातें पे करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में यहाँ पे आपके साथ। क्वेश्चन ये है कि उष्णकटिबंधीय मतलब आपको सबको पता है I T C Z क्या होता है, आपने एनसीईआरटी पढ़ी है और आपको पता भी है। तो I T C Z जो है ये क्षेत्र कहाँ पे स्थित होता है? क्या ये ध्रुव में स्थित होता है, ध्रुवीय प्रदेशों में? क्या ये भूमध्य रेखा पे स्थित है, मतलब जहाँ बात हम कर रहे हैं इक्वेटोरियल रीजन के ऊपर, या है समशीतोष्ण क्षेत्र में है, या फिर दोस्तों इनमें से कोई नहीं? क्या लगता है आपको इसका सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा? कमन बता दीजिएगा। What do you think the right answer would be? ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर, ये है सही answer. It's equatorial region my dear. Okay, equatorial region के यहाँ पे ये होता है क्योंकि हॉट वाला रीजन है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। निम्नलिखित में से कौन सी नदी दो बार भूमध्य रेखा को पार करती है? दो बार, ओके, भूमध्य रेखा को यहाँ पे पार करती है। क्या ये जायरा है, ओके ओके, अमेजॉन है, नील या फिर नाइजर? इजी है दोस्तों, आपको शायद यहाँ पे बात पता होगी इसकी। हम्म, आ, बता दीजिएगा क्या इसका राइट आंसर रहेगा। हम्म, तो आंसर इजी है, इक्वेट बताइए जैरे होगी क्या? हम्म, शायद मुझे लग रहा है ये जैरे यहाँ पे होगी। ओके, नेक्स्ट बात यहाँ पे कर लेंगे आप सभी के साथ। इसका राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे ज़हरे है। Okay, Zaire is right answer. Okay, या नहीं अमेजोन कहाँ पे आ गई? अमेजोन, अमेजोन नहीं, अमेजोन नहीं, दो बार नहीं, आ, नहीं अमेजोन नहीं है मेरे दोस्त। यहाँ पे आंसर ज़हरे है जो कि अफ्रीका में है, अफ्रीका में दो बार ये इसे पार करती है। ओके, आगे चलते हैं। इसे घूम के ऐसे जाती है, ये ध्यान रखिएगा। ज़हरे नाम की कंट्री भी है। ओके, आगे चलेंगे। देखिए अब कैबिनेट हम बात यहाँ पे कर रहे हैं, आ, थोड़ा सा यहाँ पे क्वेश्चन को जो है थोड़ा यहाँ पे मोल्ड कर लेंगे। आ, ये वाला ओके ज़हरे यहाँ पे कर लिया ना। अब चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। यूएनएफसीसी का दोस्तों पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of UNFCCC? Okay, UNFCCC आप सबको पता है यूनाइटेड नेशंस है। ओके, अब ये एफसीसीसी का फुल फॉर्म क्या है? United Nation Framework Convention on Constitutional Change, या United Nation for Constitutional Climate Change, या United Nations Framework Convention on Climate Change, और United Nations Force for Continuous Climate Change. बहुत बार ये क्वेश्चन कर चुके हैं, बहुत बार न्यूज़ में भी दोस्तों ये आया है, तो शायद आपको यहाँ पे आंसर इसका आ, आता रहेगा, मे भी आया आ चुका होगा, बताइए। हम्म, देख लेते हैं। ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर देखिएगा। देखिए ये है it's a United Nations Framework Convention on Climate Change, ये इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। ओके, गॉट इट। चलिए आगे चलते बात यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में। देखें दोस्तों यहाँ पे क्या क्या चीज़ें उभर के आ रही हैं आपके सामने। आ, या इट्स दोस्तों ये देखिए United Nations Framework Convention on Climate Change, ये आपका सही वाला आंसर है, भूलिएगा मत इसे। ओके, आगे चलते हैं। नहीं कॉन्स्टिट्यूशन नहीं मेरे दोस्त, कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। ओके, कन्वेंशन ही है। बात यहाँ पे करेंगे दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन चतुर्थ उपभोक्ताओं का एक उदाहरण है? मतलब क्वाटरनरी कंज्यूमर। क्या चूहा है, स्नेक है, लेपर्ड या फिर दोस्तों रैट है? क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा बताइए। हम्म, या तेंदुआ, यहाँ पे जो बात हम करें लेपर्ड मतलब तेंदुआ, चूहा, सांप, तेंदुआ या फिर चूहे। सही है, ज़्यादा मुश्किल है नहीं है शायद, मुझे लग रहा है। इसका आंसर दोस्तों आपको ऑलरेडी आ चुका होगा, आ, पता भी होगा, आपने पढ़ा भी होगा, है ना। हम्म, चलो चलते हैं आगे। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर रहे थे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। लेकिन उसके पहले बात यहाँ पे करेंगे, इसका जो आंसर है तेंदुआ है। क्या बात है मेरे दोस्त, प्रयाग आपका सही है, तेंदुआ या चतुर्थ उपभोक्ता है, मतलब ध्यान रख लीजिएगा। कंज्यूमर की बात हो रही है ना, तो पता होना चाहिए पहला कंज्यूमर कौन होगा, दूसरा कौन होगा, ऑब्वियसली <laughs> लॉजिक वाली है। हाँ, ये ये दूसरा है, ये तीसरा है और चौथा है, राइट ना। पहला तो आपका इंसेक्ट्स होगा, जो इंसेक्ट चूहा भी खाता है, और फिर इंसेक्ट को चूहा खाएगा, कीड़ों को चूहा को सांप खाएगा, सांप को you know तेंदुआ भी खाता है या फिर चूहा भी खाता है। ओके, आगे चलते हैं। तो ये चौथा वाला ध्यान रख लीजिएगा। बात करेंगे निम्नलिखित में से किसने एशिया कप का, एशिया का सॉरी एशिया का पहला समाचार पत्र प्रकाशित किया? भूपेंद्र नाथ दत्त, अरबिंदो घोष, महात्मा गांधी या जे ए हिक्की? बताइए इसका सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा? क्या आ रहा है आंसर आपको बताइए। हम्म, क्या लग रहा है इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा?
कम ऑन, आ रहा है नहीं आ रहा है? ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके से, ये रहा। ओके देखिएगा, ये है important, that is J A Hicky, ये आपका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसने एशिया कप का पहला समाचार पत्र प्रकाशित किया? तो जे जे हिकी का। ओके ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वाली बात है ये। हम्म? आगे चलते देख लेंगे नया क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों, ये रहा, हाँ J Hicky. Yes yes yes, Waterloo का युद्ध किस वर्ष में लड़ा गया था? वाटरलू सबको पता है, नेपोलियन से रिलेटेड है, नेपोलियन। ओके तो ये कब लड़ा गया था? 1835 में, 1815 में, 1850 या 1840 में? क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा, बताइए। What would be the right answer of this one? कुछ पता है आपको, बताइए। सो इसका आंसर क्या रहेगा? ईजी मुश्किल है नहीं है, सिर्फ आपको थोड़ा पता करना है कि इसका आंसर क्या रहेगा। आ, आप सभी का यहाँ पे इंतजार कर रहा हूँ। हम्म, कुछ आ रहा है? चलिए देख लेते हैं यहाँ पे। दोस्तों आंसर यहाँ पे रहा आप सभी का, ये 1815 है। वाटरलू का युद्ध वर्ष किस वर्ष हुआ था? तो 1815 दोस्तों लड़ा गया था, ये इंपॉर्टेंट है। ऑलराइट, हम्म, आगे चलते हैं। आ, बाकी लोग क्या कर रहे हो? बाकी लोग आंसर नहीं दे रहे, सिर्फ प्रयाग आंसर दे रहा है पिछले कुछ टाइम से। हाँ बताइए। अच्छा प्रयाग, प्रयाग ठीक है, 1815 सही वाला है। आगे चलेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में बहती है? अब मक्खन क्वेश्चन है, सबको पता है रिवर के बारे में, बताइए इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? बंगाल नदी में बहती है, कौन सा राइट आंसर रहेगा बताइए। हम्म, थोड़ा फास्ट करें क्या? आ, इसका आंसर रहा दोस्तों आपका Krishna, Krishna is right answer. Okay हम्म, आगे चलते देख लेंगे जरा नया क्वेश्चन यहाँ पे क्या रहेगा आप सभी के साथ। ये रहा, देखिए नया क्वेश्चन। ये दोस्तों गांधी जी ने किस आंदोलन में पहली बार भूख हड़ताल दोस्तों किया था? क्या खेड़ा सत्याग्रह में, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में, चंपारण सत्याग्रह में, या दोस्तों नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में? पहली बार भूख हड़ताल गांधी गांधी जी ने किस आंदोलन के दौरान यहाँ पे करा था? ओके आपको मिलते सिर्फ 10 सेकंड, ज़्यादा सेकंड नहीं दूंगा मैं क्योंकि rapid fire करना है। ओके चंपारण, ये दोस्तों आंसर आपका अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में किया था पहली बार भूख भूख हड़ताल। ओके अहमदाबाद के मिल स्ट्राइक में, भूलिएगा मत। आगे चलते बात यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। त्रिपुरा की विधानसभा, त्रिपुरा में विधानसभा की सीटें कितनी है? 80 है, 60 है, 55 है या 49 है? क्या इसका राइट आंसर रहेगा बताइए, क्या रहेगा बताओ। हम्म <laughs> द आंसर will be, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, ये सीटें दोस्तों 60 है। क्या बात है संदीप, आपका सही आंसर है। ओके संदीप बोगी जी, बोई जी। या आगे चलेंगे, बात पे करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है? अब ये बात पता है आपको, क्या ओडिशी होगा? बिल्कुल नहीं। भरतनाट्यम होगा? पता नहीं। कथकली होगा? पता नहीं। कुचिपुड़ी होगा? पता नहीं। ओडिशी तो नहीं है तो सबको पता है, है ना। आगे बताइए। हम्म?
इसका राइट आंसर दोस्तों आपको मिलते हैं सिर्फ पाँच सेकंड, पाँच चार तीन दो एक शून्य। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। ये दोस्तों कुचिपुड़ी है। क्या बात है प्रयाग, आपका सही आंसर। आगे चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन तरफ। थोड़ा भागना पड़ेगा, थोड़े दिमाग को जोर देना पड़ेगा, आराम से नहीं करेंगे। rapid fire है, उस, उस वर्ड को यहाँ पे तवज्जो देंगे हम। सभी ग्रह दक्षिणावर्त दिशा में घूमते हैं, सिर्फ all planets rotate anti clockwise direction except Mercury and Earth, Venus and Saturn, Neptune and Mars, या फिर Venus and Mars, Venus and Uranus. बताइए क्या इसका दोस्तों आंसर रहेगा? क्या लग रहा है आपको, बताइए। आ रहा है? सभी दिशा दक्षिणवर्त दिशा में घूमते हैं, मतलब you know anti clockwise घूमते हैं, uh, लेकिन ये जो है ये क्लॉकवाइज घूमते हैं। दोस्तों शुक्र और आपका यूरेनस रहा, डी वाला सही आंसर है। क्या बात है सुशील एंड प्रयाग, आपका सही है। आगे चलेंगे, बात पे करेंगे दोस्तों इंडियन इंडिपेंडेंस जो लीग है, इंडियन इंडिपेंडेंस जो लीग है, इसकी स्थापना किसने यहाँ पे करी थी? रासबिहारी बोस जी ने करी थी, सुभाष चंद्र बोस जी ने करी थी, महात्मा गांधी जी ने करी थी, या जवाहरलाल नेहरू जी ने यहाँ पे करी थी? क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? हम्म, बताइए। क्वेश्चन नंबर नहीं है दोस्त, या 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 क्वेश्चन नंबर नहीं है, नेक्स्ट टाइम से क्वेश्चन नंबर रखूंगा। ओके हम्म, चलो इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा <clears throat> बताइए। राइट आंसर भी दोस्तों यार आपके स्क्रीन के ऊपर, it's Rash Behari Bose, it's important, got it, important है ये। हम्म, आगे चलते बात यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। चौरी चौरा कांड दोस्तों कब हुआ था? सेवन फरवरी, फिफ्थ फरवरी, फोर्थ फरवरी या सिक्स फरवरी? बताइए। What should be the right answer of this one? बताओ क्या हुआ था, इसका राइट आंसर क्या हुआ, कब हुआ था दोस्तों? हुआ था ये चार फरवरी। ओके, चौरी चौरा कब हुआ था देखो फिर से एक बार। हाँ कम ऑन, चौरी चौरा कब हुआ था? आधा रहा नहीं आ रहा है बताओ। हाँ ये चार फरवरी को हुआ था, चार फरवरी को, ध्यान रखिएगा। ओके हम्म, चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस। आगे चलते हैं, बात करेंगे नेक्स्ट वाला। या आपका राइट है, आपका राइट, चार फरवरी से राइट आंसर। नो नो पाँच फरवरी नहीं मेरे दोस्त, देख लो आप, चेक कर लो, ऐसे क्या कर रहे हो? ओके चार फरवरी है। हम्म, चार फरवरी दोस्त, चार फरवरी। आप वेबसाइट पे जाके देख लो गवर्नमेंट के, चार फरवरी इज राइट आंसर। चलो चौरी चौरा, चौरी चौरा कहाँ पे है बताओ मुझे, चौरी चौरा कहाँ पे है? हाँ चौरी चौरा कहाँ पे है? यूपी में है। ओके यूपी में गोरखपुर के डिस्ट्रिक्ट में है, है ना, गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है, है ना, सही है ना। अब गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में नहीं नहीं गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में है, तो गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट की अगर ऑफिशियल वेबसाइट हम ओपन करें उस वाले कलेक्टर की, तो उसमें क्या आएगा? वो तो भाई सरकार की, उसमें लिखा गया है चार अक्टूबर। अब बताओ अब क्या करें, अरे नहीं मेरे दोस्त, ऑफिशियल वेबसाइट पे लिखा गया है ना। हाँ, हम थोड़ी ना मन से कह रहे हैं, हम मन से थोड़ी ना कह रहे हैं, समझ रहे हो? तो ये ऑफिशियल वेबसाइट पे लिखा गया है गवर्नमेंट की, तो आप एक बार फिर से चेक कीजिए। हम क्या करेंगे, कल सुबह आइएगा क्लास में, हम डिस्कस भी कर लेंगे, है ना। हाँ, ये चार फरवरी है, आप जाइए ऑफिशियल वेबसाइट पे। चलते नेक्स्ट, बात करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के ऊपर। गंगा एक्सप्रेस वे परियोजना के लिए भूमि अधिग्रहण के लिए कितनी राशि आरक्षित है? छः हज़ार चार सौ, पंद्रह सौ, बारह सौ, सॉरी बहत्तर सौ या फिर दोस्तों चार हज़ार पाँच सौ, बताइए। अरे प्रयाग जी चार ही है। आप गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे ऑफिशियली लिखा है गवर्नमेंट की वेबसाइट के कि गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में जो चौरी चौरा है वो इंसिडेंट चार फरवरी को हुआ है। ओके, अगर आपको लगता है गलत एक बार चेक करके आ जाइएगा। मैं आपको मैं आपको वेबसाइट का नाम भी बता दूंगा। ओके, वेबसाइट का नाम है Gorakhpur dot N I C dot in, government की वेबसाइट है। अब बताओ, हाँ, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर द्वारा यहाँ पे क्या उसे मैनेज किया गया है। अब बताइए, अब इससे, अरे हाँ मेरे, हाँ तो, सुशील भी सही, सुशील भी गोरखपुर से, तो बात ही खत्म है, है ना। हाँ चलिए, अरे प्रयाग आप, मैं कैसे गलत बता रहा हूँ? <laughs> आप ढूंढिए, <laughs> मैंने आपको वेबसाइट ही बता दी मैंने आपको, आप ढूंढिए ना फिर बात करेंगे। सात हज़ार दो सौ यहाँ पे क्या है, ओके, यहाँ पे आरक्षित है। चलो आगे चलते हैं, बात करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के लिए। हम्म, गलत हो तो मैं गलत एक्सेप्ट कर लूंगा, अगर नहीं है तो फिर क्यों। आगे चलते हैं। रस्टिंग इज, जंग लगना दोस्तों क्या होता है? ओके, या <clears throat> इलेक्ट्रोलीज, ओके, ऑक्सीकरण, ओके, अपचयन, और इनमें से कोई नहीं, बताइए। हम्म, आयोग क्या मानता है, ये डिफरेंट बात है। मैं आपको कहूँगा यहाँ पे आप चेक कर लीजिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में कहीं भी। ओके चलिए यहाँ पे ना आप क्वेश्चन चेक कर लीजिए, यूपीएससी वाला भी कोई चेक कर लीजिएगा। ओके, यूपीएससी के भी क्वेश्चन में यहाँ पे लिखा गया है कि चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस है। अब बताओ यूपीएससी से बढ़कर कौन है भाई? इसका सही आंसर है दोस्तों ऑक्सीडेशन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके देखिए यहाँ पे ना आ, मैं आपको बता दूं, जो ऑफिशियल सोर्सेज होते हैं ना, ऑफिशियल सोर्सेज वो ज़रूर यहाँ पे आपको फॉलो करना है। ओके, क्योंकि इतने बड़े पढ़ाई करते जो हम जो रहे हैं उसमें काफ़ी कन्फ्यूजन आ सकता है, तो ये मैं समझ सकता हूँ। और हम जो पढ़ाई हम जो पढ़ाई कर रहे थे उस टाइम पे डेफिनेटली कन्फ्यूजन रहा है काफ़ी, लेकिन अब जो है ऑफिशियल सोर्सेज आपके उंगलियों पे अब अवेलेबल है, तो उसे ज़रूर यहाँ पे देख लीजिएगा एक बार। आगे चलते हैं, गारो पहाड़ियाँ भारत के किस भाग में दोस्तों स्थित है? क्या नॉर्थ में है, नॉर्थ ईस्ट में है, साउथ में है या फिर साउथ वेस्ट में है? क्या लगता है आपको? In which part of India are the Garo hills located? North में, नॉर्थ ईस्ट में, साउथ में या साउथ वेस्ट में? बताइए। ये रहा दोस्तों सेवन राइट आंसर आपका, ये नॉर्थ ईस्ट में है दोस्तों गारो पहाड़ी। सर गारो खासी जैंतिया मेघालय सबको पता है ये वाली बात। आगे चलते हैं और इन इन पहाड़ियों को जो नाम दिया गया है वहाँ के जो ट्राइब्स होते हैं वो ट्राइब्स के अनुसार। रेणुका जी बांध परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? सतलज, चिनाब, गिरी या फिर बियास? बताइए। हम्म बताइए। सतलज, चिनाब, गिरी या फिर बियास? ये रहा दोस्तों सेवन राइट आंसर, ये गिरी नदी पे है, ध्यान रखिएगा। ओके, चिनाब पे नहीं है, रेणुका जी बांध परियोजना गिरी पे है। ओके, इंपॉर्टेंट है ये। ओके, चलेंगे आगे चलते बात करेंगे नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन ये है दोस्तों, देख लीजिएगा, निम्नलिखित में से किसको भारत सरकार के मुख्य कानून अधिकारी के रूप में भी जाना जाता है? Which among the following is also known as the chief law officer of government of India? Okay, क्या ये सीजेआई है, कैग है, एजीआई है या फिर दोस्तों जज of supreme court of India है? बताइए। डी रहेगा। भारत सरकार का मुख्य कानून आयुक्त की बात यहाँ पे हो रही है, बताओ। अटर्नी जनरल है या ऑडिटर जनरल है? ये आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों, ये अटर्नी जनरल होता है। ओके, ध्यान रखिएगा। हाँ, अटर्नी जनरल ये महाधिवक्ता भी उसे कहते हैं, महाधिवक्ता भी कहते हैं, शायद आपको पता होगा। ओके, जज तो डेफिनेटली नहीं होगा सरकार का, सीजीआई भी नहीं होगा सरकार का। अब ये ऑडिटर, ये ऑडिटर थोड़ी ना होगा, ये थोड़ी ये थोड़ी ना कानून अधिकारी होगा, ये तो टैक्स वाला है, है ना, है ना। तो बात खत्म, एक ही बचा। आगे चलते हैं। ओके, अरे क्या क्या देश का होता है दोस्त, क्या देश का होता है कैग? रिपोर्ट याद है जो टू जी घोटाले की? आगे चलेंगे, बात यहाँ पे करेंगे अर्नेस्ट ओरलांडो लॉरेंस ने किसकी खोज की थी? इलेक्ट्रिक मोटर की, इलेक्ट्रिसिटी की, इलेक्ट्रिक फैन की या साइक्लोट्रॉन की? बताइए। What was discovered by Ernest Orlando Lawrence? क्या लगता है आपको, बताइए। बिजली की मोटर, बिजली, बिजली का पंखा या फिर साइक्लोट्रॉन? क्या लगता है इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? हम्म बताइए। कम ऑन दोस्तों, राइट आंसर दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, ये आपका साइक्लोट्रॉन है, सही है। ओके, यस रंजन आपका सही है, प्रयाग आपका सही है, एंड यस सृष्टि आपका भी सही है। Yes, good good one good one. आगे चलता है, बात करें दोस्तों मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन को स्रावित करता है? क्या ये पैनक्रियाज है, किडनी है, गैल ब्लैडर है या फिर लीवर है? बताइए क्या लग रहा है। हम्म मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन को स्रावित करता है? ये रहा दोस्तों, या pancreas is right answer. Okay, pancreas आपका सही आंसर है। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे भारत में हर साल राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, अब डेज के बारे में बात यहाँ पे आ रही है, ये कब दोस्तों मनाया जाता है? क्या पाँच सितंबर, पाँच अक्टूबर, ग्यारह नवंबर या आठ सितंबर? बताइए क्या लग रहा है इसका दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा?
राइट आंसर दोस्तों रहा आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, देखिए इट्स ग्यारह नवंबर, ओके, या इट्स सी वाला ऑप्शन ग्यारह नवंबर राइट आंसर आपका, ओके, ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो ये था आज का सेशन, हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ पे करे। अब दोस्तों आपने जो तीन सेशन का जो शेड्यूल है मैंने आपको यहाँ पे लिख दिया है कि हम सुबह नौ बजे करते हैं बीपीएससी के लिए, बीपीएससी के लिए जो सितंबर में होने वाली उसके लिए लास्ट वन ईयर का करंट अफेयर्स का रिवीजन। दोपहर बारह बजे करते हैं दोस्तों यहाँ पे Bihar special current affairs, police नहीं है करंट अफेयर्स है, यहाँ पे स्पेशल करंट अफेयर्स है। ज़रा इसे एडिट कर देता हूँ ताकि you know ये कन्फ्यूजन ना रहे, ओके। हाँ, उसके बाद दोस्तों अभी तीन बजे जो होता है वो होता है Bihar police you know rapid fire यहाँ पे होता है। तो काफ़ी वाली इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपके यहाँ पे यहाँ पे साथ आपके साथ शेयर करी, तो शायद सबको यहाँ पे समझ में आ चुका होगा क्या काम यहाँ पे कर रहे हैं। तो कल तीन सेशन हो गए, पहला सेशन रहेगा नौ बजे, दूसरा रहेगा बारह बजे और तीसरा पे रहेगा दोस्तों तीन बजे। तो आपकी जो डिमांड है उसके अनुसार आप आ जाइएगा, प्रिपरेशन कर लीजिएगा, ओके। एंड टेलीग्राम चैनल को फॉलो जरूर कीजिए, उसमें आपको लिंक्स मिल जाएंगे, जैसे ही सेशन लाइव आता है उसके पहले आपको लिंक मिल जाएगी, ओके। तो ये रहा दोस्तों Nilesh Sir Unacademy का टेलीग्राम चैनल। उसके बाद मिलेंगे कल फिर से एक बार नौ बजे, तब तक फॉलो करते रहिए और पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए एंड you know official resources को हमेशा फॉलो कीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा आपको उसके फ़ायदा होगा। सो टिल then मिलते हैं नेक्स्ट uh, कल सुबह। Tata, bye bye, take care, अपना ध्यान रखिएगा, ओके, या बाय बाय।